इस दुनिया के तीन कसाई, पिस्सू, खटमल, चीनी भाई, ये तीनों ही लोगों का खून चूसते हैं। जहां चीन ने कर्ज दे देकर दुनिया को अपनी जाल में फंसाया, तो अब भारत ने उसका काट निकाल लिया है और भारत ने अब भूटान और Nepal को चीन के लिए खतरनाक बना दिया है। जानेंगे भारत ने ऐसा कैसे किया है। तो वहीं दूसरी तरफ POK को अब हाथ से जाता देख इमरान खान मान बैठे हैं कि POK तो छूट ही गया। जिस तरह से अब वो गुहार लगा रहे हैं, आखिर उन्होंने ऐसा क्या कर दिया है। तो वहीं ईरान ने भी अब B@iden को चुनौती दे दी है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। बात करते हैं ईरान की, तो पता नहीं क्यों B@iden के आने के बाद कुछ देश बड़े जोश में फुदक रहे हैं, जिसमें से एक ईरान भी है। ईरान ने अब उल्टा B@iden को अल्टीमेटम दे दिया है कि जल्दी से परमाणु समझौता पे वापस आओ, वरना अंजाम अच्छा नहीं होगा। हालांकि सुपर पावर अमेरिका के लिए ऐसे शब्द सचमुच बड़े कठिन हैं। साथ ही साथ ईरान के supreme leader Ayatollah Ali Khamenei यहाँ तक चेतावनी दे रहे हैं कि हमारे ऊपर जितने प्रतिबंध लगे हैं सारा उठाओ, तब भी हम किसी भी समझौते पर आएंगे। वैसे आपको बता दें, अपने देश में संयुक्त राष्ट्र संघ को आने से रोक दिया है ईरान ने। ईरान का कहना है कि जब तक उसके ऊपर से प्रतिबंधों को नहीं हटाया जाता है, जो कि 2015 में हुआ था, तब तक ईरान अपने यहाँ किसी तरह की छानबीन करने की अनुमति यूएन को नहीं देगा। वैसे ये लहजा थोड़ा धमकी भरा जरूर है, लेकिन क्या करें, ये वक्त ही है, वरना किसकी मजाल थी जो छेड़ सकता था इसे। वक्त की नजाकत है, वरना कहते हैं ना, किसकी मजाल जो छेड़े इस दिलेर को, गर्दिश में घेर लेते हैं कुत्ते भी शेर को। अमेरिका के लिए ये सही समय नहीं है, जिसकी वजह से चीन भी आंखें दिखा रहा है और अब ईरान भी आंखें दिखलाने लगा है। तो वहीं दूसरी तरफ आपको हाल फिलहाल में कमर जावेद बाजवा का वो शांति संदेश तो याद होगा, जो कि बिल्कुल यू टर्न वाला है, क्योंकि जब से भारत ने 370 हटाया जम्मू कश्मीर से, तब तो ऐसे बौखलाए हुए थे बाजवा कि लग रहा था अभी काट खाएंगे। तब से उन्होंने कभी भी शांति की बात करी ही नहीं, उग्र और हमले इसकी ही बात करी। यहाँ तक कि पाकिस्तान के मंत्रियों ने तो आधा पाव पाव के परमाणु बम की बात भी कर दी, परमाणु बम की धौंस भी दिखला दी। लेकिन अब अचानक से बाजवा शांति वाले मोड में आ गए। वो कहते हैं ना, अंटी में नहीं है ढेला, देखन चली है मेला। अब दरअसल पाकिस्तान और कमर जावेद बाजवा दोनों को यकीन हो गया है कि भारत POK लेकर रहेगा और POK को खोता देख घबरा गया है इमरान खान। उसने पूरी तरीके से ये मान लिया है कि POK उसके हाथ से जा रहा है। अब इसके लिए उसने यूएन में दुहाइयां देनी शुरू कर दी है एक बार फिर से। दरअसल एक बार फिर यूएन में पाकिस्तान ने कश्मीर का मुद्दा उठाया है और उसने यह कहने की कोशिश करी है कि कश्मीर को फिर से ध्यान देना चाहिए और उसकी आजादी के लिए काम करना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान यह भूल गया कि दुनिया उसकी सुनती है जो सच्चा हो और साथ ही साथ ताकतवर भी हो। और भारत इस वक्त इन दोनों ही मामले में काफी आगे निकल चुका है। ऐसे में भारत ने बिल्कुल साफ कर दिया है कि यह भारत का आंतरिक मामला है और इसमें किसी भी तरह की दखल बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अब तो वक्त ये है कि पाकिस्तान POK को छोड़े और जो भारत की जमीन दबा रखी है उसको वापस करे। हालांकि कहीं न कहीं पाकिस्तान को भी इसका अंदाजा हो चुका है कि POK उसके हाथ से बहुत जल्द निकल जाएगा। वहीं दूसरी तरफ अब तो ये भविष्यवाणियां होने लगी हैं कि कुछ ही सालों में भारत चीन को पछाड़ कर आगे निकल जाएगा। जिस तेजी से भारत आगे बढ़ रहा है और विकास कर रहा है, हर क्षेत्र को ध्यान दे रहा है, उसे देखते हुए यह सही ही लग रहा है। ऐसा मैं नहीं बल्कि एक अमेरिकी रिपोर्ट कहती है। एक प्रतिष्ठित संस्थान द्वारा दिया गया यह रिपोर्ट ये कह रहा है कि भारत कई क्षेत्रों में 2030 तक चीन से आगे होगा, जिसमें से एक ऊर्जा का क्षेत्र भी है। भारत बहुत तेजी से ऊर्जा के क्षेत्र में आगे बढ़ रहा है और जल्द ही चीन को पछाड़ देगा। तो वहीं दूसरी तरफ भूटान और Nepal को भारत ने अब खतरनाक बना दिया है चीन के खिलाफ, और इस पूरे इंडो पैसिफिक इलाके में भारत अपना वर्चस्व बनाए रखने के लिए कई सारे बड़े कदम उठा रहा है। पहले आपको ये बता दें, ये इंडो पैसिफिक क्षेत्र ऐसा क्षेत्र है हिंद महासागर का जहां इस वक्त अकेला बादशाह है भारत, और सिर्फ चीन ही नहीं दुनिया के कई प्रमुख देशों की नजर इस इलाके में है। वो किसी न किसी तरीके से इस इलाके में अपना नेवल बेस या एयर बेस बनाना चाहते हैं। अब इस इलाके में रहने वाले छोटे-छोटे देश हैं भूटान, Nepal, श्रीलंका, सेशेल्स और भी कई। किसी न किसी तरीके से इन देशों की जमीन पर ये बड़े देश, जिसमें चीन तो है ही, अपना नेवल बेस बनाना चाहते हैं, एयर बेस बनाना चाहते हैं और इस क्षेत्र पर अपना कब्जा जमाना चाहते हैं। यही वजह थी कि चीन ने पानी की तरह पैसा बहाया इन देशों के ऊपर। वैसे आपको बता दें, भारत ने एक बड़ी गलती करी थी और उस गलती को अब भारत दोहराने के मूड में नहीं है, और वो गलती थी श्रीलंका का हम्बनटोटा पोर्ट, जिसे श्रीलंका ने सबसे पहले भारत को ऑफर करा था कि भारत इस पोर्ट को लीज पर ले ले और उसे कर्ज की राशि दे दे। तब भारत ने श्रीलंका के इस ऑफर को ठुकरा दिया था, जिसका नतीजा ये हुआ था कि हम्बनटोटा पोर्ट चली गई चीन के हाथ में और वो अब रणनीतिक तौर पर भारत के सबसे खतरनाक पोजीशन वाली पोर्ट बन गई है, जिसका इस्तेमाल भारत के खिलाफ किया जा सकता है। अब भारत ने अपनी रणनीति को बदलते हुए 2021 21 के बजट में करीब बहत्तर सौ करोड़ रुपए इंडो पैसिफिक देशों, इसके अलावे अफ्रीका के देशों के लिए निकाल कर रखा है। और ये पैसा कोई कर्जा नहीं है, ये कोई क्रेडिट लोन नहीं है जैसे कि आप धीरे धीरे लौटा सको, बल्कि ये एक गिव अवे की तरह है। इन पैसों को जिन देशों को दिया जाएगा वो अपने देश में डेवलपमेंट के लिए लगाएंगे। हालांकि भारत में भी बेरोजगारी है, गरीबी है, लेकिन यह भी बहुत जरूरी है, वरना इंडो पैसिफिक इलाके में अगले 50-60 साल के लिए चीन का कब्जा भी हो जाएगा और इसका खामियाजा भी भारत को ही भुगतना होगा। अब सबसे बड़ी बात है कि इस बहत्तर सौ करोड़ रुपए में से सबसे बड़ा हिस्सा जा रहा है भूटान को और उसके बाद Nepal को। अकेले भूटान को जाएगा तीन हजार करोड़ रुपए, तो वहीं Nepal को जाएगा नौ सौ बिरानवे करोड़ रुपए और अफगानिस्तान को तीन सौ पचास करोड़ रुपए और म्यांमार को चार सौ करोड़ रुपए। जाहिर सी बात है, Nepal और भूटान को अपने दायरे में रखना चाह रहा है भारत, ताकि चीन इनके ऊपर हावी होने की कोशिश न करे। वैसे पूरी दुनिया को पता है कि भूटान के ऊपर चीन की काफी बड़ी नजर है और भूटान को अपने में शामिल करने के लिए चीन कई तरह के पैंतरे चलता है। ऐसे में भूटान और साथ में Nepal भारत के लिए बहुत रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण है और इन्हें छोड़ा नहीं जा सकता है। ऐसे में माना कि भारत में भी पैसे की जरूरत है और बेरोजगारी और गरीबी की समस्या है, लेकिन इन इलाकों पर भी ध्यान देना बेहद जरूरी है अगर पूरे देश को जोड़े रखना है और सुरक्षित रखना है तो। ऐसे में सरकार का फैसला बिल्कुल सही लगता है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत को कूटनीतिक रूप से इन पैसों को इस इलाके में खर्च करने की जरूरत है? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।